शाम को चार बच के पंद्रा मिनट हुए हैं इस हाइवे का आखरी वीडियो क्योंकि दो इंटरचेंज बचे हैं और आज के दिन का भी आखरी वीडियो यही है क्योंकि रात भर मैं सो नहीं पाया हूँ दो घंटा नीन आई थी वो भी गहरी नहीं आ पाई इसलिए अब जादा गाड़ी चलाने की तब्यत कर नहीं रही है आराम करना चाहता हूँ नाकपूर पहुचकर घोटी इंटरचेंज से नाकपूर इंटरचेंज तक सिर्फ छेसो किलो मीटर का हाई वे है यह वो जो छेसो बीस किलो मीटर शो का रहा था नाकपूर छेसो बीस किलो मीटर वो इंटरचेंज तक नहीं है बलके नाकपूर सिटी तक है और नाकपूर का पाइपास भी बहुत बड़ा है जहां से भी गुसना चाहें नाकपूर के लिए काफी लंबा पड़ता है शाम हो चुकी है साई लंबे तर होते चले जा रहे हैं कुछ जगों पर मेरी गाड़ी का साया मुझे नज़र आ रहा है जब सूरे पीछे की सीमते चला जाता है तब मेरी गाड़ी का साया मेरी सामने पड़ता है लेफ सैट में आता है तो राइट सैट में लंबा साया गिरता है राइट सैट में जब सूरा जाता है तो लेफ सैट में लंबा साया गिरता है लेकिन लेफ और राइट नजर नहीं आएगा कैमरे में क्यूंकि कैमरा का फोकस आगे है वो उसे देखेंगे तो आपको साया नजर आएगा लेफ साइट में कौने में आप देख सकते हैं साया नजर आ रहा है मैं हूँ शाहिद मुंबई से आप देख रहे हैं शाहित ट्राविल वॉलॉक्स सफर जारी है मंबई से लखनो आज सरे शाम ही होटल देखकर रुख जाओंगा संसेट के करीब और संसेट बिल्कुल करीब है नागपुर भी बिल्कुल करीब है संसेट तो साड़े पांच बजे होगा या उसके कुछ मिनट आगे पीशे हो सकता है लेकिन नागपुर यहां से 85 किलो मीटर है जो की करीब है सिंदी 37 किलो मीटर है और वर्धा 9 किलो मीटर है और समने आने वाला है चार नम्मर का इंटरचेंज यहां पर अब इंटरचेंज करीब करीब मिलेंगे यहीं पर करीब में है चार नम्मर का इंटरचेंज जो निकलता है अदवी के लिए और वर्धा के लिए भी यहीं से एक्जट मारेंगे चार नम्मर का इंटरचेंज पीछे छोड़ चुका है अब आएगा तीन नम्मर का इंटरचेंज और पोटी बोरी यहां से वन सट किलो मीटर है सिंदी 33 किलो मीटर बचा है नाकपुर 78 किलो मीटर और इस वक्त टाइम हुआ है चार बच के पच्चेस मिनट शाम को साया देखो कहां गाली का गिर्दा है शाम को चार बच के 35 मिनट हुए है सिंदी 38 किलो मीटर बचा है बोटी बोरी 44 किलो मीटर नाकपुर 63 किलो मीटर साय और लंबे तर होते चले जा रहे है और पहाडों के साय कहां गिर्दा है पता नहीं चल रहा है क्योंकि सूरज पीछे है पता है मैं तर बचे कि अईंगे है प्रूला नहीं पूला नहीं शाम को 4 बच के 40 मिनट हुए है सेल्डो का इंटर्चेंज आ चुका है इंटर्चेंज नमबर 3 यहीं पे है करीब में सेल्डो और सिंधी दोनों का एक जिपन यही है इंटर्चेंज नमबर 3 नागपत 52 किलो मेटर 56 किलो मेटर जब नागपत और जाएगे हैं तर्चेंज ख़दस खटम हो जाएगा यह अईवे हपआ हएगँ हुझागा तो फिर वहां से, जहां से हाइवे हँए हथा Enjoystar इंटर्चेंज नहीं नमबर 5 किलो मीटरा नहीं अगर तिन दाले हो गया है तो बात करूंगा कितना है तो नबे किलो में कर दो एक कंगा पांच बिजे नाकोद आएगा और शे बिजे रात हो जाएगी दो नमबर का इंटरचेंज 14 किलो मेंटर के बाद मिलेगा बुटी बोरी के लिए 14 किलो मेंटर के बाद नाकपूर 43 किलो मेंटर बाकी है लेकिन एक नमबर का इंटरचेंज जो कि नाकपूर बाईपास का इंटरचेंज है जहां पर यह हाईवे खतम होता है वो बीस किलो मीटर के बाद है और उसके बहुत पहले कुछ किलो मीटर पहले टॉल पलाजा मिलेगा इस हाईवे का आखरी टॉल पलाजा मेरा तो पहला और आखरी वही होगा आठ किलो मीटर के बाद इंटर्चेंज आएगा शाम को चार बच के पचास मिनट हुए हैं दस मिनट के बाद इंटर्चेंज आने वाला है खत्म सम्दूर्टी महामार के खत्म इंटर्चेंज आ गया है और यहां पर पूरा पैसा कटेगा जितना हाइवे यूज किया हुए अब लेगा इंटर्चेंज आएगा अब लेगा इंटर्चेंज आ गया है हाइवे भी खत्म नहीं हुआ थोड़ा सा और बाकी है लेकिन उससे पहले टूल पिलाजा आ चुका है वाइफल टूल पिलाजा चार्जेस है एक हजार चालिस उर्पाए गोटी इंटर्चेंज से यहां तक का चार्जेस है यानि छे सो किलो मीटर मैंने यूज किया है इस हाईवे को तो एक हजार चालिस किलो मीटर कटे हैं और 1040 उर्पाई को जब मैं कन्वेट करता हूँ किलो मीटर पे तो एक उर्पाई 67 पैसा किलो मीटर पड़ता है मुझे ये हाई वे फिर भी सस्ता है और ये है दो नमबर का इंटरचेंज दो किलो मीटर के पाद मिलेगा और एक नमबर का जो इंटरचेंज होगा वो मेरी लिए आखरी इंटरचेंज होगा लेकिन उससे पहले दा ताला और बुटी बोरी के लिए दो नमबर का इंटरचेंज मिलेगा दा ताला और बुटी बोरी के लिए यहां से एक्जिट करेंगे लेग से लोरी के लिए होगा यें थडतेंज हुट हो बोलु मीटBU लेगे हो इव रिए के लेगे लग दुटी अभा दाला के लेखेंगे प्रुड़ों लेडियों आपको रखफ़ों, नदे बाद से लेडियों, नदें प्रॉड़ों को रख़। कि अच्छी के बाद इंटर्चेंज है और इस समुद्धी महामार्चे का एक आखरी इंटर्चेंज है एक सी लेटर से पाउं हटा चुका हूँ इस पीट अब कम होना शुरू हो गई है क्योंकि आखरी इंटर्चेंज आने वाला है जहां से एक जिट करूँगा और वो है एक नमबर का आखरी इंटर्चेंज पहला एक्जिट अमरावति के लिए दूसरा एक्जिट हिंगन के लिए तीसरा एक्जिट नागपूर के लिए हिंगन है हिंगना जाने में गूमने को मिले ही नहीं था अचाने में गूमने को मिलेगा पूदा पूदा और गूल-गूल यहां से MP बार्डर 90 किलोमीटर है इस वक्त शाम को पांच बचे हैं मैंने इस हाईवे को पगड़ा था सुबह 10 बचे यानि टोटल साथ घंटा इसमें दो घंटा मैंने बिरेक लिया है दो घंटा माइनस करतो 600 किलो मीटर का 600 किलो मीटर का हैवे मैंने पांच घंटे में पार किया बिरेक खटा के यह हाईवे अच्छा है सुमोध है और अच्छा बना है नया यहां में टोन देना पड़ेगा यहां में पार किया है नाकपूर बाइपास का टूल पिलाजा आ चुका है और इसने भी पैसा लिया है मुझे से 150 रुपाए इसलिए मैं कह रहा था समर्दी महमार के मुझे सस्तपड़ा एक किलो मीटर के एक सस्तपड़ एक सस्तपड़ा इसलिए मुझे वह सस्तपड़ा इस तो दस किलो मीटर के बाद एक सो पचास रुपाए ले लिया इसलिए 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 इस टैम यहां पे शनाटा है इसलिए नापूर है यहां पे चलना तो स्वार जाता है पर पर एक स्वार चिजर के वहां टॉपाए इसलिए नाटान जाए चर लिया इसलिए दो आक सस्तप़ इसलिए जाए पर करेर मता पस्तप़ पर दे चरए इसलिए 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 नागपूर का बाइपास है, रोड को फिर से बना दिया है, और अभी कुछ दिन पहले बन तैयार हुई है शायद, नहीं लग रही है, कहीं पर कोई खटा नहीं है, इस रोड पर आवाज नहीं होती है, डामर की है ना, और वो गंगरेट की है, अब शाम हो गया, अब संसेट होने वाला आए, सुधर इग्दम पेला हो गया है, और अभी पांच, पांच, आठ हुआ है, पांच मिच के आठ मिनट, अब पेट्रोल पंप करीब में है, कोई, यह कुछ नहीं है, पांच, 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 पां व्हुपदा देखना? में तटेतो औकिलों में दोले आ एओ बन्हे पतो दे बेखसा देखना अए तो थाथ यह पिल्वें तर्श के लिए तर्श के लिए तर्श के लिए तो थाथ यह पीलो में तर्श कर दें अच्छ थीक है तुम्हारा मैप बताएगा कि एतने मीटर के बाद बाइं तरफ से बाद निकलें तो मुझे बता देना यह वाला आएगा दानिश यही चलेगा यूटरम कहा से मारेंगे यहां से नहीं जा सकते निकलने का आपसे नहीं नीचे से यह बिरिज के नीचे से आएगा है कोई सवा पांच बजे हैं छे या साथ बजे होटल में रुकने का इरादा है इसलिए सोच रहा हूं कि कोई पट्रोल पम मिल जाए तो फेरेज भी हो लो जो चाय बजी हुई है वो भी पे लेता हूं और पट्रोल भी भादवा लेता हूं तो पट्रोल पम की तलाश है मिल गया पिट्रोल पम अब यहां पे दुखता हूं थोड़ी देर यही वाला लगाए थे ना तो की बाद में अभी लगाया हूं अभी आ रहा हूं अच बहुत जल्दी बता दी यह जाता चोटू पांच बच के पंद्रम मिनट हुए है और अब हो रहे हैं पांच बच के पैंधिस मिनट प्रेट्रोल भरवार की यहां से निकलता हूं प्रेट्रोल की दा थे प्रेट्रोल प्रेप्सी गास तब भगाता है हाने कि इसमें बिक्टेरिया होता है लग्षमान नपीज़ नपीज़ रग्षमान नपीज़ नोट फिस दे नहीं है वेज़ दुखते हैं तो अमक्सा दफजी है तो पच्छाड़ होता है मैंने देखा है ने चाज्मान मैंने शाम मैंने देखा इस दिखा रहे हैं? दिखा हैंने? वर यादा आद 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 आदा है वह पुट्टी के मारे है नादी है? मैं.. जब मैं खेगे रहे हैं इक अधे लोग हैं तॉट ताड़ी है गारी जो सामने से चला रहा है तुम अज़ गोगा है मैं हमेशा बज़ता ता थोड़ा पुट्ट तो रहा है होटल तो है याद यहां है मुझे मालूम होता कि यहीं पे होटल पे रुखना है तो फिर मैं पिट्रॉल पंपे नहीं रुखता डारेक्टर होटल पे पहुच जाता चलो कोई बातनी होटल अच्छा मिल गया है अब बाकी की बाते सुबह होंगी